एक जंगल में एक वृक्ष की शाखा पर चिड़ा और Chidiya का जोड़ा रहता था। Chidiya ने शाखा पर बने घोंसले में अंडे दिए थे। एक दिन एक मतवाला हाथी उसी वृक्ष की छाया में विश्राम करने लगा। जाने से पहले पत्तियां खाने के लिए उसने अपनी सूंड से वह शाखा तोड़ दी जिस पर घोंसला था। अंडे जमीन पर गिरकर टूट गए। Chidiya टूटे अंडे देखकर बहुत दुखी हुई। उनका विलाप देखकर उनका मित्र कठफोड़वा वहां आकर उन्हें समझाने लगा। Chidiya ने कहा,
यदि तू हमारा सच्चा मित्र है तो हाथी को सबक सिखाने में हमारी सहायता कर।
कठफोड़वे ने कहा,
यह इतना आसान नहीं है। एक चालाक मक्खी मेरी मित्र है, चलो उसके पास चलें।
उन्होंने मक्खी के पास जाकर अपनी पूरी कहानी सुनाई और उससे मदद मांगी। मक्खी ने उन्हें मदद का आश्वासन दिया और अपने मित्र मेढक के पास ले गई। उसे भी पूरी कहानी सुनाई गई। सारी बात सुनकर मेढक ने युक्ति बताई। उसने कहा,
जैसा बताता हूँ वैसा करो। पहले मक्खी हाथी के कान में मीठे स्वर में आलाप करेगी। हाथी मस्त होकर अपनी आंख बंद कर लेगा। उसी समय कठफोड़वा चोंच मारकर आंखें फोड़ देगा। अंधा हाथी पानी की खोज में भागेगा। मैं दलदल में बैठकर आवाज करूंगा। मेरी आवाज सुनकर हाथी पानी पीने आएगा और दलदल में फंस जाएगा। यह उसकी हार होगी।
सभी इस योजना पर सहमत हो गए। मक्खी ने आलाप किया, कठफोड़वे ने आंख फोड़ी, मेढक ने पानी की ओर बुलाया और हाथी दलदल में फंसता चला गया। Chidiya का बदला पूरा हो गया था। उसने अपने मित्रों का धन्यवाद किया और नया घोंसला बनाने में जुट गई। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि एकता में बहुत शक्ति होती है। बड़े से बड़ा काम भी आसान हो जाता है।